आपका अपने channel career tech funda में मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में एक गुड न्यूज़ आ चुकी है सभी CITS स्टूडेंट्स के लिए जो बहुत परेशान थे कि CITS entrance exam 2024 का फॉर्म कब से स्टार्ट होगा। तो फाइनली निमी की तरफ से डेट शीट निकाल दी गई है। आपके फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, आप एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर पाएंगे, मॉक टेस्ट कब दे पाएंगे और आपका एग्ज़ाम कब रहेगा, साथ ही साथ रिज़ल्ट कब आएगा, सारा कुछ यहाँ डेट आपका एग्ज़ाम से लेकर रिज़ल्ट से लेकर आपके सेशन स्टार्ट होने तक की सारा कुछ यहाँ पर डेट शीट निकाल दी गई है निमी की तरफ से। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एडमिशन शेड्यूल फॉर सेशन 2024-25 के ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट होंगे कब से, फॉर्म आप फिलअप कब कब से कर पाएंगे, तो 15 जून से 5 जुलाई तक आप फॉर्म स्टार्ट कर पाएंगे। 15 जून से फॉर्म स्टार्ट रहेगा और फॉर्म की लास्ट डेट क्या रहेगी, 5 जुलाई रहेगी। टोटल 21 दिन का समय आपको फॉर्म फिलअप के लिए मिल रहा है। फिर आप हॉल टिकट यानी आप एडमिट कार्ड और एडमिट कार्ड और जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट होता है निमी की वेबसाइट पर, उसको कब तक आप दे पाएंगे और अपना एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड कर पाएंगे, तो 13 जुलाई से 21 जुलाई तक आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे और इन 9 दिनों में आप मॉक टेस्ट देना चाहें तो मॉक टेस्ट भी पहले दे सकते हैं। मॉक टेस्ट क्या होता है उसका मैं अलग से वीडियो लाकर लाऊंगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि मॉक टेस्ट क्या होता है। फिर यहाँ पर आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कब होगा, तो 21 जुलाई को एग्ज़ाम डेट फिक्स की गई है। रिज़ल्ट कब पब्लिश किया जाएगा, तो 28 जुलाई को आपका रिज़ल्ट भी पब्लिश कर दिया जाएगा। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि आपके फॉर्म फिलअप के बाद बहुत कम समय मिलेगा एग्ज़ाम में और एग्ज़ाम के बाद ही आपके एक हफ्ते के अंदर रिज़ल्ट भी पब्लिश कर दिया जाता है। तो यहाँ पर 28 जुलाई को जो है रिज़ल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा। फर्स्ट राउंड रिज़ल्ट के बाद काउंसलिंग स्टार्ट हो जाती है, तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग आपसे कब आपकी कब से स्टार्ट होगी, तो 31 जुलाई को फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग रहेगी। 31 जुलाई से 3 अगस्त तक जो है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग रहेगी। टोटल 4 दिन आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर physical document verification in nearest NSTI and या फिर RDSD, आप नियरेस्ट NSTI में जाकर या फिर RDSD में जाकर जो है फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जब हो जाएगी, आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, तो फर्स्ट राउंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है। अपने पास के किसी भी NSTI या RDSD में जाकर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं और अपने कॉलेज को प्रॉपर लॉक कर सकते हैं। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट कब से कब तक है, तो 5 से 7 अगस्त तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की। टोटल 3 दिन का समय इसके लिए मिलेगा। ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड यानी ट्रांसफ़र राउंड का क्या मतलब है, अगर आपने कोई कॉलेज आपने गलत लॉक कर दिया है, फिर आपको उसमें एडमिशन नहीं लेना है, आपको दूसरा कॉलेज चाहिए, तो ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड भी होता है। एक दिन का समय ट्रांसफ़र राउंड के मिलेगा, तो इसमें जो है आप अपने कॉलेज को ट्रांसफ़र करवाना चाहें तो करवा सकते हैं। फिर आपका यहाँ पर रिज़ल्ट ऑनलाइन ट्रांसफ़र, जो आप ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड करेंगे उसके बाद उसका रिज़ल्ट मतलब जो फाइनल आपको कॉलेज लॉक मिलेगा वो कब मिलेगा, उन नौ नौ अगस्त को इसका रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। फिर सेकेंड राउंड काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। फर्स्ट राउंड काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद सेकेंड राउंड काउंसलिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। ये कब से कब तक रहेगी, तो 11 अगस्त से 14 अगस्त तक सेकेंड राउंड की काउंसलिंग रहेगी। इसमें भी टोटल चार दिन का समय मिलेगा। सेकेंड राउंड काउंसलिंग के बाद आपको फिजिकल, जिनको भी सेकेंड राउंड काउंसलिंग में जो है कॉलेज मिल जाता है तो फिर वो फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। तो ये इसमें भी आप जो है नियरेस्ट एनएसटीआई या फिर आरडीएसडी में जाके फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। 16 से 18 अगस्त टोटल तीन दिन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए समय मिलेगा। और किसी भी कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होता है, चाहे आईटीओटी हो चाहे कोई हो, आप वहाँ नहीं करवा सकते। सिर्फ एनएसटीआई और आरडीएसडी कॉलेज में ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। फिर सेकंड राउंड का जो है ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड रहेगा, जिसमें आपको कॉलेज अगर नहीं लेना है, दूसरा कॉलेज चाहिए, तो आप उसके लिए ट्रांसफ़र राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 19 अगस्त को ट्रांसफ़र राउंड रहेगा सेकेंड काउंसलिंग का। फिर इसका भी रिज़ल्ट आपको 21 अगस्त को देखने को मिल जाएगा। देन यहाँ पर थर्ड राउंड काउंसलिंग भी रहेगी। टोटल तीन काउंसलिंग होता है, जैसा कि मैंने पहले की वीडियोस में बताया है। थर्ड काउंसलिंग आपके कब से कब से कब तक रहेगी, तो तेईस अगस्त से छब्बीस अगस्त तक थर्ड राउंड काउंसलिंग रहेगी। फिर उसके बाद फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा अट्ठाईस से तीस अगस्त तक। और इसका जो physical reporting to the admitted institute, मतलब जो भी आपके कॉलेज अलॉट हुए हैं, चाहे एनएसटीआई या आईटीओटी, वहाँ पर आपको जाकर फिजिकली रिपोर्ट करना होगा। जो भी कॉलेज अलॉट है अपने कॉलेज में जाना है। कब जाना है, सेकेंड सितंबर को, सेकेंड सितंबर 2024 को वहाँ पर जाना है। फिर यहाँ पर स्पॉट राउंड या फिर वॉक इन एडमिशन होता है और इसमें कौन पार्टिसिपेट कर सकता है, जिनको तीनों ही काउंसलिंग में कॉलेजेस अलॉट नहीं हुए हैं, उनके नंबर अच्छे नहीं हैं और वो लेकिन एडमिशन चाहते हैं। तो क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल जाता है, सेकंड राउंड में कॉलेज मिल जाता है, लेकिन वो आ, नहीं करना चाहते हैं CITS, वो छोड़ देते हैं, तो कुछ सीटें खाली रह जाती हैं। तो ऐसे में आपको अपने नियरेस्ट जो भी कॉलेज है वहाँ पर जाकर खुद ही पता करना होगा कि क्या वहाँ पर कोई सीट आपके ट्रेड की खाली है कि नहीं है, तो वहाँ पर आप जो है जाकर आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। और स्पॉट राउंड में वही स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो CITS entrance exam का फॉर्म अप्लाई करेंगे। बिना फॉर्म अप्लाई किए आप स्पॉट राउंड में डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते हैं। तो स्पॉट राउंड के लिए कब से कब तक डेट रहेगी? तीन सितंबर से चार सितंबर, दो दिन का समय, तीन और चार सितंबर को आप जाकर डायरेक्ट यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। फिर कमेंसमेंट ऑफ सेशन, यानी सेशन आपके कब से स्टार्ट हो जाएगा? पाँच सितंबर से आपका सेशन स्टार्ट हो जाएगा। और कंप्लीट कब होगा? तो ये ट्वेंटी थर्ड जून दो हज़ार पच्चीस, तेईस जून दो हज़ार पच्चीस को ये सेशन आपका दो हज़ार चौबीस पच्चीस का कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो ये पूरा डेट शीट इन्होंने दे दी है। अब मैं एक बात करूँगी कि जो भी स्टूडेंट अभी सीरियस नहीं है, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं, अब वो प्रॉपर अपनी पढ़ाई शुरू कर दें, अब सीरियस हो जाएं। और सेवेंटी फाइव, जैसा कि आप सभी को पता है, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपके ट्रेड से रहेंगे, तो ट्रेड पे ज़्यादा फोकस करें। साथ ही साथ मैथ और मैथ पे ज़्यादा फोकस करिएगा। रीजनिंग तो आपका मतलब लॉजिकल रहता है, जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन रहेंगे मैथ और रीजनिंग के, वो आपका लॉजिकल रहता है, वो आप कर लेंगे बिना पढ़े भी। लेकिन मैथ जो है, मैथ पे वो बेसिक मैथ जो होता है उस पर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है, तो आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। और मेरिट भी सभी ट्रेड की हाई जाती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने की कोशिश कीजिएगा अगर आपको अच्छे एन एस टी आई में एडमिशन लेना है या अच्छे आई टी ओ टी में एडमिशन लेना है। ठीक है, और क्लासेस आपकी कंटिन्यू चल ही रही हैं। कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड हो गया, ठीक है, कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड और फैशन एफडीटी ट्रेड हो गया, और आपके स्विंग टेक्नोलॉजी, ठीक है, स्विंग टेक्नोलॉजी और जो है ड्रेस मेकिंग ट्रेड के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रही है, आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी क्लासेस को पहले की देख सकते हैं और कंटिन्यू आपकी क्लासेस आगे भी चलती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।